Hey everyone, how are you all? So कैसे हो आप लोग? सो, जिस बुक की हम बात कर रहे हैं वो बुक लिखी है h d Carlton ने और इस बुक का नाम है haunting Adeline. सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते तो हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आपसे रिक्वेस्ट है, आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और जिन लोगों ने अभी तक हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, डिस्क्रिप्शन में हमने सारे लिंक दिए, आप वहां से जाके हमें फॉलो कर सकते हो। सो लास्ट वीडियो हमने देखी थी वीडियो नंबर वन, अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर टू की और ये वही चैप्टर आगे कंटिन्यूएशन में है। अब इस सीन में होता क्या है ना, जो Adeline होती है वो एक बुक साइन वाले इवेंट में आई होती है। अब जो उसकी पर्सनल असिस्टेंट होती है ना, वो जस्ट उसके पीछे खड़ी होती है और कहती है ना, क्या तुम तैयार हो? और जो Adeline की असिस्टेंट होती है ना, उसका नाम होता है मेरिटा। और वो ना माइक पे कुछ बोल रही होगी, अनाउंसमेंट वगैरह कर रही होगी कि भाई ऑथर है वो फाइनली आ गई है, ये वो सब कुछ। और जो Adeline होती है ना, जब वो देखती है कि भाई छोटी सी जगह है, छोटा सा बुक स्टोर है ये, लेकिन तब भी इतने सारे लोग यहाँ पे आ चुके हैं और कैसे ये इतना छोटा सा बुक स्टोर इतने सारे लोगों को मैनेज कर रहा है। और जो सारे लोग होते हैं ना, वो एकदम लाइन बना के खड़े हो जाते हैं बिल्कुल। और जो Adeline होती है ना, वो खड़े होके ना वहाँ पे गिन रही होती है कि कितने लोग आए हैं, कितने लोग आए हैं। वो खाली तीस तक ही गिन पाती है, उसके बाद वो गिनती ही भूल जाती है। अब जो Adeline होती है ना, कहती है हाँ, वो माइक पकड़ती है और माइक पकड़ते ही ना जैसे वो इतने सारे लोगों को देखती है, इतनी सारी आंखें से वो सही देख रही होती है ना, उसका चेहरा एकदम लाल सा हो जाता है, उसके हाथ पैर कांपने लगते हैं, उसके होंठ सूख जाते हैं और वो सोचती है ना कि मैं कैसे बोलूँ। लेकिन जो Adeline थी ना, वो अपने सारे रीडर्स से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। वो ना थोड़ी सी अपने अंदर से हिम्मत लेके आती है, फिर माइक पे बोलती है ना, इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, मैं आप लोगों का thank you करना चाहती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप सब लोग यहाँ पे आए हो, thank you so much इसके लिए। और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आप सभी से मिलने के लिए। क्या आप लोग तैयार हो? अब जो Adeline होती है ना, वो जान पूछ के थोड़ा एक्साइटमेंट दिखा रही होती है। और सच्चाई तो ये थी ना, जो Adeline थी वो बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं थी। उसको ना ये जो बुक साइनिंग वाले इवेंट है ये बहुत ही बेकार से लगते हैं। सोशल इंटरेक्शन में ना वो बहुत ही ज़्यादा बुरी थी, बहुत ही ज़्यादा। और कई बार ऐसा होता था ना कि भैया वो किसी के चेहरे को देख रही है, उसके मुंह पे स्माइल तो है लेकिन सामने वाला उससे कुछ बोल रहा है, और जब तक उस सामने वाले का क्वेश्चन खत्म होता था ना, अब भैया वो उम्मीद कर रहे हैं कि Adeline उसको जवाब देगी, लेकिन जो Adeline थी ना, उसका दिमाग उस क्वेश्चन को प्रोसेस ही नहीं कर पाता था, क्योंकि उसके कान में आवाज़ ही नहीं पहुंचती उस क्वेश्चन की। उसके कान में तो ना बस उसके दिल की तेज़ धड़कनों की आवाज़ आ रही होती थी। वो बिल्कुल बस हंसते रहती थी, कुछ समझ ही नहीं आता था मैं क्या जवाब दूँ। और ये चीज़ ना Adeline के साथ बहुत बार हुई थी। अब वो क्या करती है ना, आराम से कुर्सी पर बैठ जाती है, परमानेंट मार्कर हाथ में ले लेती है कि भैया मैं साइन करूंगी, एक एक करके लोग आएंगे। अब जो मेरिटा होती है ना, वो वहाँ से फटाफट निकल जाती है ताकि वो दूसरे काम कर सके और उसको ना गुड लक बोल देती है। और बहुत बार ऐसा हुआ था ना कि भाई जो Adeline थी, जब उसका ऐसा इवेंट चलता था तो बहुत बेइज्जती हुई थी, और हमेशा जब उसकी बेइज्जती होती थी ना तो मेरिटा उसके हमेशा साथ होती थी। अब जो Adeline है वो मन में सोचती है, वापस आ जाओ मेरिटा, बहुत अच्छा लगेगा मुझे जब हम दोनों की साथ में बेइज्जती होगी तो। अब जो पहला रीडर होता है ना, जब उसके पास आता है तो उसकी किताब लेके आता है, उस किताब का नाम होता है वंडरर, और ना सीधा आके ना उसके एकदम मुंह पे पास ले आता है।
अब जो पहली रीडर होती है वो कहती है, हे भगवान, कितना अच्छा लगा मुझे आपसे मिलके। और ना एकदम सीधे जो उसके हाथ में किताब होती है वो उसके Adeline के ना चेहरे पे ले आती है। जो Adeline होती है ना वो थोड़ा सा दूर होती है ताकि किताब को अपने आप मुंह से दूर करे। कहती है ना मुझे भी आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, एंड हे टीम फ्रिकल्स। और जैसी ये बात बोलती है ना उसको लगता है कि शिट, मैंने क्या बात बोल दी। जो फ्रिकल्स होते हैं ना उसका मतलब होता है जो चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ जाती है। जो Adeline थी ना उसके भी हल्के हल्के चेहरे पे झुर्रियाँ थी, और जो विदेशी लोग होते हैं जनरली उनके भी चेहरे पे काफ़ी झुर्रियाँ होती हैं, आपने देखा भी होगा। अब जो रीडर होती है ना वो थोड़ा सा एकदम अजीब सी हंसी हंसती है और वो सोचती है ना कि शिट मैंने क्या बोल दिया। अब Adeline मन में सोच ही रही होती है ना मैंने क्या ही बात छेड़ दी थी इसके स्किन के बारे में, और हो सकता है एडी ये इसको जो इसकी झुर्रियाँ है ना चेहरे की इसको पसंद ही ना हो, कैसी गांडू वाली हरकत कर दी मैंने। अब जो रीडर होती है ना वो अपना नाम बताती है मेगन, फिर वो ना अपना नाम स्पेल करती है और जो उसके हाथ होते हैं ना वो काफ़ी कांप रहे होते हैं ना, बड़ी केयरफुली ना उसका नाम आराम से लिखती है, एक अप्रिसिएशन नोट लिखती है, और उसके जो सिग्नेचर होते हैं ना वो काफ़ी स्लोपी होते हैं। और यही ना उसका जो करियर था, उसकी जो ज़िंदगी थी ना वो भी वैसी ही थी, थोड़ी स्लोपी। और वो किताब पे साइन करके ना उसको वापस दे देती है और चेहरे पे ना एक बड़ी सी स्माइल होती है। और जैसे ही अगला रीडर आता है ना भैया, जो कहीं ना कहीं जो प्रेशर था ना वो अब Adeline के ऊपर आ चुका था, वो चीज़ उसके चेहरे से साफ झलक रही थी। अब Adeline सोचती है ना कि कोई मुझे देख रहा है, और जैसे ही वो थोड़ा सा इधर उधर करके देखती है ना, जो सारे लोग होते हैं ना वो उसी को देख रहे होते हैं। वो पूरी कोशिश करती है ना मैं चीज़ को इग्नोर कर दूँ। अब जो अगला रीडर होता है ना उसके चेहरे पे खूब बड़ी सी स्माइल होती है, बड़े स्माइल करके उसको देख रहा होता है। जो Adeline होती है ना वो भी कोशिश करती है कि भी मैं भी स्माइल करती हूँ, अच्छे से ये इवेंट हो जाए बस। अब जो Adeline होती है ना उसको इतना नर्वसनेस फील हो रही होती है ना, जो उसके गाल होते हैं वो बिल्कुल लाल हो जाते हैं, और जो उसका आधा ध्यान होता है ना, आधा ध्यान तो उसका किताब पे होता है और आधा ध्यान उस भीड़ पे होता है जो सामने खड़ी है इंतज़ार कर रही है इससे मिलने के लिए। और उसकी आंखें ना अचानक से बुक स्टोर के आखिरी में जाती है और वो ना किसी चीज़ को देख के ना थोड़ा अनकंफर्टेबल फील हो जाती है। एक आखिरी में ना एक बंदा खड़ा होता है और जो बंदा होता है ना भाई वो उसी को देख रहा होता है। इतने सारे लोग होते हैं तो उसकी पूरी बॉडी तो दिखाई नहीं देती, सिर्फ उसका चेहरा और सर दिखाई दे रहा होता है। और जो उसकी आंखें होती है ना बिल्कुल डार्क होती है एक आंख, और दूसरी आंख ना बिल्कुल लाइट ब्लू कलर की होती है, और एक आंख तो बिल्कुल ही ऐसी होती है बिल्कुल ही सफ़ेद। और जैसी Adeline उसको दूर से देख रही होती है ना, अचानक से ना ब्लैक कलर का एक डॉट आ जाता है उसकी आंख में, सफ़ेद, बिल्कुल सफ़ेद आंख में, और वो एकदम से ना देख के डर जाती है और एकदम उसकी ना आवाज़ ही बंद हो जाती है, वो ऐसे देखती रह जाती है उसको। और जैसी वो ध्यान हटा के ना किताब पे लेके आती है, वो देखती है कि भैया जहाँ पे उसने पेन परमानेंट मार्कर वहाँ पे पॉइंट कर रखा था ना, वहाँ पे खूब ब्लैक कलर का स्पॉट हो चुका था, इतनी इंक निकल गई थी। और जैसी वो वापस उसी जगह देखती है ना, जो वो आदमी था जिसकी आंखें बड़ी अजीब सी थी, वो गायब हो चुका था। अब जो Adeline होती है ना वो उससे माफ़ी मांगती है, अपना सिग्नेचर करती है और एक क्या करती है, बुक मार्क होता है ना उस पर साइन करती है, सॉरी का मैसेज करती है और उसको वापस दे देती है। और जो रीडर होता है ना वो खुश होता है कि चलो भाई इसने माफ़ी मांग ली, ठीक है, और वो ना आदमी वहाँ से चला जाता है। और जब Adeline उस आदमी को ढूंढने की कोशिश करती है ना जिसकी आंखें बहुत ज़्यादा अजीब सी थी, वो भी वहाँ से जा चुका होता है। अब अगले सीन में क्या होता है, जो Adeline होती है वो अपनी बेस्ट फ्रेंड के साथ बैठा हुई होती है जिसका नाम होता है daya। अब जो उसकी फ्रेंड होती है ना वो कहती है, एडी मुझे ऐसा लगता है ना कि आज रात को तुम्हें सेक्स करना चाहिए।
अब जो Adeline होती है ना, सिर्फ सर हिला के हाँ कर देती है और वो क्या करती है ना, उसके मुंह में उसने स्ट्रॉ डाल रखा होता है और जो ब्लूबेरी मार्टिनी होती है ना, वो उसको पीने की कोशिश कर रही होती है। और जो daya है ना, वो उसकी बेस्ट फ्रेंड है, वो उसको देख रही होती है कि भाई कभी ये कुछ बोलेगी। लेकिन जो Adeline होती है ना, वो ये सोच रही होती है कि भाई अगर मेरा मुंह और ज़्यादा बड़ा होता ना तो मैं और ज़्यादा अल्कोहल अपने मुंह में भर लेती। और ये चीज़ ना Adeline खुल के ये बात daya को कहती नहीं है, क्योंकि भाई अगर daya ने ये बात सुन ली तो वो उसको बोलेगी ना, एक काम कर, बड़ा सा डिक ना अपने मुंह में डाले, तेरा मुंह खूब बड़ा हो जाएगा। अब जो Adeline होती है ना, वो स्ट्रॉ को ही चूस रही होती है। जो उसकी मार्टिनी होती है ना, वो तो ख़त्म हो चुकी होती है, वो खाली हवा कोशिश कर रही थी, हवा ले रही थी पिछले पंद्रह सेकंड से। अब जब daya ये देखती है ना कि भाई इसकी मार्टिनी तो ख़त्म हो गई है, खाली हवा स्ट्रॉ से चूस रही है ना, वो क्या करती है, उसका स्ट्रॉ उसके मुंह से निकाल देती है। अब जो Adeline होती है कहती है वो पर्सनल स्पेस, और ग्लास को ना नीचे रख देती है। और daya का जो आई कॉन्टैक्ट होता है ना, उससे थोड़ा सा दूर भाग रही होती है। फिर वो ना वेटर्स को देख रही होती है कि भाई मैं दूसरा ऑर्डर दे सकूँ, दूसरी मार्टिनी मंगवा सकूँ। और जितनी जल्दी दूसरी मार्टिनी आएगी ना, जो दूसरा स्ट्रॉ होगा वो फटाफट अपने मुंह में डाल लेगी ताकि ज़्यादा उसको बात ना करनी पड़े। अब जो daya होती है ना, कहती है तुम बात को बदलो मत कुतिया, तुम बहुत बेकार हो इस चीज़ में। अब उन दोनों की ना आंखें एक दूसरे से मिलती है, वो दोनों एक दूसरे को देख के हंसने लगते हैं। अब जो Adeline होती है ना, कहती है मैं बहुत ख़राब हूँ यार सेक्स करने में भी, तुम्हें पता ही है। अब जो daya है ना, वो उसको बोलती है कि तुम्हारे पास मौके तो बहुत थे, तुम्हें बस उन मौक़ों का फ़ायदा उठाना है। और तुम हॉट हो यार, तुम छब्बीस साल की हो, तुम्हारे चेहरे पे झुर्रियाँ भी हैं, तुम्हारे जो दूध हैं वो काफ़ी बड़े बड़े हैं, तुम्हारे पास एक प्यारी सी ऐस भी है जिस पे आदमी लोग मरेंगे। किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो यार, तुम तो बस टूट पड़ो। अब जो Adeline है ना, वो मन में सोचती है कि भाई कह तो daya सही रही है, मेरे पास ऑप्शंस तो बहुत हैं, लेकिन मैं ना इस चीज़ में इंटरेस्टेड भी नहीं हूँ, क्योंकि जो सारे आदमी हैं ना वो मुझे बोर करते हैं, क्योंकि वो वही सवाल पूछते हैं, क्या पहना हुआ है, मैं तुम्हारे यहाँ आ जाऊँ या तुम मेरे वहाँ आ जाओ, इतने बजे मिलते हैं। अब जो Adeline है वो खुद ही उसका जवाब भी देती है कि भैया मैंने सेम स्वेट पैंट्स पहन रखी होती है और पिछले एक हफ्ते से ना मैंने वही पहनी है और एक ना निशान है उसके स्वेट पैंट्स पे, और नहीं मैं तुम्हारे यहाँ नहीं आना चाहती ताकि मैं सेक्स कर सकूँ। अब जो daya होती है ना, कहती है एक काम करो, मुझे अपना फ़ोन दो। अब भैया जो Adeline होती है ना, एकदम से आंखें उसकी बड़ी हो जाती है, कहती है नहीं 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 मैं नहीं दूंगी। अब जो daya होती है ना, कहती है Adeline मुझे अपना फ़ोन दो, ठीक है। अब जो Adeline होती है कहती है वरना क्या। अब daya कहती है ना अदरवाइज़ मैं यहाँ पे ना टेबल के ऊपर लेट जाऊंगी और मैं बहुत तुम्हें एम्बेरस करूँगी, और मेरे पास ना दूसरे भी तरीके हैं फ़ोन लेने के फिर। अब जो Adeline होती है ना, फाइनली उसको एक वेटर्स मिल जाती है और वो ना ग्लास की तरफ इशारा करती है। जो वेटर्स होती है ना, वो फटाफट भाग के आ रही होती है कि भैया हो सकता है शायद खाने में बाल आ गया हो। और जैसी वो यहाँ पे आती है ना, जो उसकी बेस्ट फ्रेंड होती है वो भी उसको देख रही होती है। अब जो Adeline होती है ना, वो क्या करती है, मेन्यू में देखती है, काफ़ी टाइम लगाती है कि मैं क्या ऑर्डर करूँ। फिर वो ना उसी से वेटर से पूछ लेती है मुझे क्या ऑर्डर करना चाहिए। अब भैया फिर Adeline को ये रियलाइज़ होता है ना कि मैं तो उसका बहुत टाइम वेस्ट कर रही हूँ, इसके पास दूसरी टेबल्स भी हैं, इसको वहाँ से भी ऑर्डर लेने हैं। वो फटाक से बोल देती है ना, एक काम करो स्ट्रॉबेरी मार्टिनी ले आओ, ग्रीन एप्पल फ्लेवर वाली। और जो वेटर्स होती है ना, फिर वो वहाँ से चली जाती है।
अब जो daya है ना वो हाथ आगे करती है और जो adeline है ना वो अपना गुस्से में फ़ोन ऐसे रख देती है कि भाई छोटी बच्ची है, वो देना नहीं चाहती लेकिन तब भी वो दे देती है। और जो daya होती है वो काफ़ी खुश होती है कि भैया देखो मुझे फ़ोन मिल गया। वो क्या करती है, फटाफट मैसेज खोलती है और टाइप करना कुछ शुरू करती है। और जिसने गोल्डन रिंग्स पहन रखी होती है ना वो इतनी तेज़ी से टाइप कर रही होती है ना कि एकदम से वो ब्लर हो जाती है, बहुत कुछ मैसेज भेज रही होती है वो। और जो daya होती है ना उसकी ग्रीन कलर की आंखें होती हैं। और जब adeline उसको देखती है ना तो उसको ये लगता है जो सैटन की बाइबल है ना उसमें अगर किसी चुड़ैल भूत का जिक्र हुआ है ना तो वो यही होगी पक्का। इसकी फ़ोटो वहाँ पे लगा दो, बिल्कुल सही फिट करेगी। एकदम डार्क ब्राउन कलर की इसकी स्किन है, छोटे छोटे इसके बाल हैं और ना इसने नाक में गोल्ड कलर की नोज रिंग पहन रखी है और ये ना बहुत बड़ी एक चुड़ैल है पक्का। अब जो adeline है ना मुझसे पूछ ही लेती है कि तुम किसको मैसेज कर रही हो। और ना adeline उसको रोकना चाहती है, बच्चों की तरह ना वहाँ पे नौटंकी नहीं करना चाहती, क्योंकि भाई जब वो सोशल में होती है ना तो थोड़ा सा ऑकवर्ड हो जाता है। अब यहाँ पे बार के बीच में अगर कोई नौटंकी करेगी तो खाली इन दोनों की बेइज्जती हो जाएगी। अब जो adeline होती है ना उसकी तीसरी मार्टिनी आ चुकी होती है, वो चुपचाप बैठ के मार्टिनी पी रही होती है। उसको लगता है ना कि चलो ठीक है जो भी कर रही है करने दो। अब वो क्या करती है ना, मैसेज जिसको भेजना था वो भेज देती है, फ़ोन उसको वापस दे देती है। और जैसे ही adeline को फ़ोन वापस मिलता है ना वो फटाफट मैसेज खोलती है इसने क्या मैसेज करा है। और जब वो देखती है ना तो उसने मैसेज करा होता है greyson को, और मैसेज ही नहीं उसने एक्चुअली सेक्स वाला मैसेज करा होता है। अब daya ने उसको लिखा होता है ना मैसेज में कि आज रात को तुम आ जाओ और मैं चाहती हूँ ना कि तुम मेरी पुस्सी लिक करो, मुझे ना बहुत तड़प है तुम्हारे ह्यूज कॉक की। और जैसी ही वो चीज़ पढ़ती है ना उसको बड़ा अजीब सा लगता है, कहते हैं क्या भेज दिया इसने। और इतना ही काफ़ी नहीं था, वो उसको आगे ये भी मैसेज करती है ना कि कैसे तुम्हें याद करके ना हर रात को मैं अपनी फिंगरिंग करती हूँ। और जब ये मैसेज पढ़ती है ना उसको लगता है यार इसने क्या भेज दिया। और हो सकता है शायद जो greyson है ना वो समझ जाए कि ऐसे मैसेज मैं कभी नहीं भेजती। अब जो adeline होती है ना वो daya को ऐसे देख रही होती है कि भाई तूने क्या कर दिया, बड़ा गंदा सा मुंह बनाती है और उसका चेहरा ऐसा होता है ना जैसे कूड़े के डस्टबिन जैसा। अब जो adeline होती है ना वो daya को बोलती है मैं ये कभी उसको बात नहीं कहती और मैं ऐसा लिखती भी नहीं यार, तुम सच्ची में कुतिया हो। अब जो daya होती है ना वो हंसने लगती है और जब वो हंसती है ना तो उसके दांतों के बीच का जो गैप होता है ना वो अच्छे से दिख रहा होता है। और जो adeline है ना वो मन में सोचती है मैं इससे सच्ची में नफरत करती हूँ। इतने में क्या होता है ना उसके पास मैसेज आ जाता है। अब जो adeline का फ़ोन होता है ना उस पर मैसेज आ गया होता है। अब जो daya होती है ना वो एकदम खुश हो जाती है और जो adeline होती है ना वो कहीं ना कहीं ये सर्च करना चाहती है कि भाई एक हज़ार तरीके मरने के बताओ कैसे होता है, ये मेरी नई स्टोरी होगी। अब जो daya होती है ना कहती है पढ़ो। अब जो daya होती है ना वो आगे बढ़ती है ताकि खुद ही फ़ोन छीन के खुद ही मैसेज पढ़ ले, लेकिन जो adeline होती है ना वो थोड़ा सा पीछे हट जाती है, फ़ोन अपने हाथ में लेती है। अब जो greyson का मैसेज होता है ना उसने लिखा होता है कि जब तुम अपने सेंसेस में आ जाओगी ना बेबी मैं तब आऊँगा और आठ बजे मिलते हैं। अब जो adeline होती है ना वो daya को बोलती है मैं तुम्हें कभी बताया ही नहीं बताया, मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा नफरत करती हूँ। अब जो daya होती है ना वो हंसने लगती है, जो ड्रिंक होती है ना वो उठाती है और कहती है ना I love you too baby girl. और ये लोग ना फिर बार में बैठ के पी रहे होते हैं। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो ख़त्म एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.